आज के इस वीडियो में Umrah visa में जो लोग Saudi Arabia आए हैं उनके लिए लास्ट exit date कौन सा है उसके बारे में डिस्कस करूंगा। आज का ये वीडियो थोड़ा सा डिस्प्यूटेड और कंट्राडिक्टरी होगा क्योंकि मेरे जो ओपिनियन है और बाकी जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, जो वेबसाइट में न्यूज़ पब्लिश किया गया है इस सब्जेक्ट के बारे में, वो बिल्कुल भी नहीं मैच होगा। डिफरेंस डिफरेंस इन ओपिनियन ज़रूर होगा। आप वीडियो को इसलिए कंप्लीट देखिएगा क्योंकि इसमें मैं आपको सारे डिटेल्स बताऊंगा। आधा अधूरा देख के अपना कंक्लूजन ड्रॉ करेंगे, मुझे भी गाली देंगे और अपने आप को भी परेशान में रखेंगे। ओके, आ, इसमें मैं आपको बताऊंगा कि जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, वेबसाइट है, उसमें क्या न्यूज़ पब्लिश किया गया और एक्चुअल में क्या है। मैंने जो इन्वेस्टिगेशन करा उसको किस तरह से करा, जो भी मैं बात आपको बता रहा हूँ वो मेथड भी बताऊंगा। कन्फ्यूज़न कहाँ पे अराइज हुआ उसके बारे में बताऊंगा, और जो टेक्निकल कॉन्सेप्ट है visa वैलिडिटी का, स्टे पीरियड का, कब से शुरू होता है कब ख़त्म होता है, उसके बारे में भी डिस्कस करूंगा। और आपको मैं बताऊंगा कि कैसे आप इस तरह के जो इश्यूज़ हैं उसको खुद ब खुद रिजॉल्व कर सकते हैं। पहले बात करते हैं कि जो वेबसाइट में जो न्यूज़ पब्लिश किया गया वो क्या पब्लिश किया गया। वेबसाइट में बहुत सारे ऐसे वेबसाइट्स हैं, आपने भी पढ़े होंगे। हर वेबसाइट एक दूसरे वेबसाइट का रेफरेंस लेता है कि उस वेबसाइट में ऐसे लिखा हुआ था कि जो Umrah visa है उसमें जो भी लोग आए हैं उसमें एक exit date है, प्री डिफाइंड exit date है, वो डेट घट के कम हो गया है, फोर्टीन डेज उसमें कम हो गया है। पहले सिक्स्थ ऑफ जून था लास्ट exit date और अब उसे घटा के ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई कर दिया है। ओके, ये मेन मीडिया में। और बाकी कुछ और लाइंस भी उसमें जोड़े गए हैं कि जो visa का वैलिडिटी है वो एंट्री के बाद स्टार्ट होगा। कुछ वेबसाइट में ये लिखा हुआ है, कुछ वेबसाइट में लिखा हुआ है कि जो visa का वैलिडिटी है वो इशुएंस के बाद होगा। ऐसे बहुत सारी बातें लिखा हुआ है। इन सारी चीज़ों को मैं एक कंस्ट्रक्टिव तरीके से आपको बताऊंगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कितना आप इसको समझते हैं और बिलीव करते हैं। और हर बार मैं अपने हर वीडियो में यही आपको बताता हूं कि जब भी कुछ इस तरह का न्यूज़ हो तो आप ना तो किसी वेबसाइट का सुनेंगे, ना कोई यूट्यूबर का सुनेंगे, आप सुनेंगे किसका, जो न्यूज़ बनाता है, जहां से ओरिजिन होता है, सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन। तो ये जो डेट्स हैं ये Ministry of Hajj and Umrah issue करता है। आप उनको सीधा कॉल करके, ईमेल करके चेक कर सकते हैं। ब्लैक एंड वाइट इंफॉर्मेशन आपको फर्स्ट हैंड वैलिड इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। ओके, मैंने भी वही करा, वो मैं एक्सप्लेन करूंगा। नाउ ये तो था न्यूज़ में। अब एक्चुअल सिनेरियो क्या होता है, जब हम Umrah visa लेते हैं तो उसमें एक visa इशूइंग डेट होता है और उस visa के इशू होने के बाद जब यहाँ पे लोग आ जाते हैं तो एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन रुक सकते हैं।
जो फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है वो ये कि जिस दिन से आपका वीज़ा इशू होगा उसमें एक डेट लिखा रहेगा, वीज़ा इशू डेट, उस दिन से आपका 90 डेज़ वैलिडिटी होगा। और जिस दिन आप उस वैलिडिटी के अंदर अगर सऊदी में आ गए हैं तो जिस दिन में आप आ गए हैं उस दिन से 90 डेज़ आप रुक सकते हैं, वो हो गया स्टे पीरियड। ओके, तो ये फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है। लेकिन हज के वजह से ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा इसमें एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन ये है कि आपका अगर 90 डेज़ बेशक जो वैलिडिटी है वीज़ा का वो बेशक 23 मई के बाद हो रहा होगा। मान लीजिए आपने फर्स्ट ऑफ अप्रैल में वीज़ा लिया तो 90 डेज़ आपका कब होगा? अप्रैल, मई, जून, जून एंड में होगा, है ना। लेकिन हज के वजह से twenty third of May last date decide किया गया था कि जो भी लोगों के पास वैलिड वीज़ा है वो ट्वेंटी थर्ड मई तक इंटर कर सकते हैं। ओके, एक बार आप इंटर कर गए तो कॉन्सेप्ट के मुताबिक आप 90 दिन रुक सकते हैं। लेकिन हज के वजह से इसमें भी एक एक्सेप्शन है कि आप, आपको 6 जून से पहले पहले वापस जाना है। ओके, मान लीजिए आप बीस, ट्वेंटी मई को आपने इंटर करा तो 90 डेज़ तो नहीं रुक सकते, क्योंकि ये गाइडलाइन है कि आप 6 जून से पहले पहले आपको जाना है। गाइडलाइन कैसे है? यही डेट्स आपके वीज़ा में लिखे हुए हैं ऑलरेडी रेड इंक में। ओके, उसको आप देख लीजिए, समझ लीजिए। तो ये फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है। अब तक मैंने आपको बताया न्यूज़ में क्या है, फंडामेंटल कॉन्सेप्ट क्या है। <clears throat> जब मुझे ये चीज़ पता चला तो थोड़ा सा अनयूजुअल लगा मुझे, तो मैंने क्या किया, सीधा सीधा सबसे पहले Ministry of Hajj and Umrah को कॉल करा। उनका नंबर है, रीचेबल है, आप भी चाहे तो उनको कॉल कर सकते हैं। अगर सऊदी के अंदर में है तो आप 1966 एक नंबर है टोल फ्री, उसमें कॉल कीजिए। अगर इंग्लिश में बात करना है तो 2 प्रेस कीजिए, इसके बाद कस्टमर एग्जीक्यूटिव को बात करना है 4 प्रेस कीजिए। इसके बाद आपको कनेक्शन हो जाएगा उनके ऑफिसर से, उनको जो भी क्लैरिफिकेशन आपको लेना है वो ले सकते हैं। अगर आप सऊदी से बाहर है तो वो भी एक नंबर है, डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा आप, उसमें कॉल करके पता कर सकते हैं। मैंने भी यही करा, मैंने भी उनसे यही बात पूछा कि मैडम ये बताइए कि जो Umrah visa में आने वाले हैं उनका लास्ट डेट ऑफ एंट्री क्या होगा और लास्ट डेट ऑफ एग्ज़िट क्या होगा। उन्होंने बताया है कि last date of entry fifteenth Arabic का एक एलेवेंथ मंथ है, दुअल किदा, दुअल किदा जो एलेवेंथ मंथ है हिजरी कैलेंडर का, फिफ्टीन दुअल किदा में उनका लास्ट डेट ऑफ एंट्री होगा और ट्वेंटी नाइन्थ दुअल किदा जो हिजरी कैलेंडर है उसमें एग्जिट होना है। अगर यही दो डेट्स को अगर आप ग्रेगोरियन कैलेंडर में अगर आप कन्वर्ट करते हैं तो जो फिफ्टींथ दुअल किदा है वो होता है twenty third of May ओके, और जो ट्वेंटी नाइन्थ दुअल किदा है वो होता है सिक्स्थ ऑफ जून। तो इससे ही मैंने तो ये वेरीफाई कर लिया कि भाई जो डेट्स वीज़ा में लिखा हुआ है वही डेट एप्लीकेबल है। मैंने ये भी पूछा उनसे कि क्या कोई नया सर्कुलर आया है, आने वाला है? उन्होंने बोला नहीं, यही अपडेट है। आप भी इसको वेरीफाई कर लीजिए, मेरे बातों पे विश्वास मत कीजिए, इस नंबर पे कॉल कीजिए और अपने हिसाब से वेरीफाई कर लीजिए। और दूसरा मैंने क्या करा, उनके बहुत सारे ट्वीट्स पढ़े, क्योंकि सारे वेबसाइट में ये बताया जा रहा था कि जो एक्स है, ट्विटर एक्स, उसमें बहुत सारे एप्लीकेंट को Ministry of Hajj and Umrah ने रिस्पॉन्ड करा और ये सारी बातें सामने आया। लेकिन मुझे ऐसा कोई ट्वीट तो मिला नहीं। लेकिन जब मैं ये ट्वीट ढूंढ रहा था तो मुझे एक ट्वीट ज़रूर मिला, तो ये आप स्क्रीन में देख लीजिए। ये है आज का ही ट्वीट 15th of April 2024 का, लगभग साढ़े तीन बजे, तीन बज के बीस मिनट में ये ट्वीट किया गया था, रिस्पॉन्स किया गया था किसी एप्लीकेंट के क्वेश्चन का। उसमें हाँ 1520 को, उसमें यही बताया है कि duration of visa three months from the date of entry into the kingdom of Saudi Arabia and expiring not later than twentieth of Dhul Qa'dah. Okay, twentieth क्या है, सिक्स जून है ग्रेगोरियन कैलेंडर का। तो ये बात अभी का ही है ट्विटर, और इसमें ये लिखा हुआ है। ओके, दूसरा तीसरा बात एक और था कि मैंने उनके जो वेबसाइट को रिव्यू करा, स्कैन करा आप बोल लीजिए, ओके, अरबिक में है, इंग्लिश में ट्रांसलेट करके देखा, कहीं ऐसा न्यूज़ मुझे नहीं मिला जहाँ पे ये लिखा हो कि डेट जो कम हो गया है। ओके, तो इसका कंक्लूजन यही है। मैं थोड़ा सा एलोबरेट इसलिए कर रहा हूँ कि ये एक डिस्प्यूटेड सब्जेक्ट है, बहुत सारे अच्छे अच्छे जो वेबसाइट है उसमें लिखा हुआ है, मेरा ओपिनियन डिफरेंट है इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो कंक्लूजन इसमें ये है कि डेट्स रिमेन सेम, उसमें कोई चेंज नहीं हुआ है। ओके, जो लास्ट डेट ऑफ एंट्री है वो ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई है, सॉरी, और जो लास्ट डेट ऑफ एग्जिट है वो सिक्स जून है, उससे पहले पहले आपको चला जाना है। नाउ यहाँ पे और थोड़ा सा इन्वेस्टिगेट किया तो मुझे एक थोड़ा सा मैंने एक चीज़ ऑब्जर्व किया कि ये कंफ्यूजन आया कहाँ से, कोई तो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन होगा ये वेबसाइट वालों का, कहाँ से इन्होंने ये बताया कि ये जो डेट है वो चेंज हो गया। 2023 में थर्ड जून को, 3 जून 2023 को एक ट्वीट करा था Ministry of Hajj and Umrah ने, उसमें उन्होंने ये बात बताया था कि जो भी लोग हैं उनका last date to perform Umrah है 15 डुअल अल किदा। ओके, अब जो भी न्यूज़ उन्होंने बनाए हैं, क्या पता उन्होंने डिटेल में नहीं देखा कि ये हिजरी कैलेंडर 1444 का है या 1445 का है। 1444 2023 का है, 1445 अगर आप ग्रेगोरियन कैलेंडर में देखेंगे तो वो है 2024। ओके, अभी जो चल रहा है वही समझ लीजिए। ओके फाइन। तो मुझे लगता है ये कन्फ्यूज़न वहीं से शुरू हुआ और बाकी सारे लोगों ने फॉलो किया। मैं जान के थोड़ा सा हैरान भी था कि इस तरह की अगर चीज़ों को हम वैलिडेट नहीं करेंगे तो क्या पता बहुत सारे ऐसे न्यूज़ होते हैं जो पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँचता है। अगेन, आप मेरी बातों पे विश्वास मत कीजिए, आप Ministry of Hajj and Umrah का जो नंबर दिया हूँ उस पर आप कांटेक्ट करके खुद ब खुद वैलिडेट कर लीजिएगा। ओके, now confusion कहाँ से हुआ ये मैं बता दिया आपको। टेक्निकल कॉन्सेप्ट जो है अब वो समझिए। अब रातों रात कोई ये तो नहीं डिक्लेयर कर देगा कि जो वीज़ा है <clears throat> उसका जो exit date है वो 14 डेज कम कर दिया गया है, क्योंकि आपको जो वीज़ा दिया गया है उसमें क्लियरली ये डेट्स लिखे गए हैं ट्वेंटी थर्ड मई और sixteen of June, six of June. Okay, रातों रात ये दिन तो कम नहीं कर देगा वो, है ना? क्यों करेगा? करने में बहुत सारे लॉजिस्टिक इश्यूज आएंगे, चैलेंजेस आएंगे। बहुत सारे ऐसे Umrah ऑपरेटर्स हैं जिन्होंने होटल्स बुक कर लिया होगा, फ्लाइट्स बुक कर लिए होंगे, बहुत सारे अरेंजमेंट करेंगे। बहुत सारे इंडिविजुअल्स हैं जिन्होंने अपने अराइवल और डिपार्चर का अरेंजमेंट्स करा होगा। ये सारे चीज़ रैप्चर हो जाएंगे। तो ये चीज़ को अभी सडनली चेंज करना कोई लॉजिकल डिसीजन मेकिंग नहीं लगता है, राइट? अगर आप डिसीजन मेकर होते तो आप ऐसा करते? बिल्कुल नहीं करते। तो टेक्निकल, टेक्निकली ये कोई भी नहीं करेगा कि डेट को ऑटोमेटिकली कम कर देगा, है ना? जब वीज़ा में लिखा हुआ है तो क्यों कम करेगा वो? ओके, ये बिल्कुल गलत है, कहीं से भी डाइजेस्ट नहीं होता है। ये सारे जितनी भी चीज़ें हैं ये मेरे अपने ऑब्जर्वेशन है, मैंने आपको बताया कि कैसे मैंने वैलिडेट करा, क्या मेरे ओपिनियन है, मेरे पर्सनल ओपिनियन है। इसमें कोई भी वेबसाइट को मैं ये नहीं बोल रहा हूँ गलत है सही है, कल को क्या पता एक सर्कुलर आ जाए, है ना, आने वाले होंगे, सही हो सकता है, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है नहीं होगा। आपसे भी यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो भी आप लोग हैं आने वाले वो 1966 पे कॉल कीजिए अगर आप सऊदी में हैं। अगर आप सऊदी से बाहर हैं तो जो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक नंबर दिया है उस पर आप कॉल कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में क्या भी बता देता हूँ आपको। ओके, ये है plus nine six six nine two zero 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 two eight one four. Okay, plus nine six six Saudi का इंटरनेशनल डायलिंग कोड है nine two zero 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 two eight one four. ये आप अगर सऊदी से बाहर है तो इसको आप कॉल कर सकते हैं। ओके, अब सऊदी का जो Umrah visa है वो पिछले कुछ दिनों से इशू नहीं हो रहा है क्योंकि उसमें कोटा है, कुछ 2000 visa बोलते हैं कि पर डे इशू किया जा सकता है। बहुत डिफ़िकल्ट है visa इशू करना, तो जब आप visa ले लें तभी आप टिकट बुक करिएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। आप लोग अपना अपना ओपिनियन ज़रूर कमेंट में लिख के बताइएगा कि आपने क्या फाइंडिंग करा। ओके, और इसके बाद फिर से मैं आ, इसके बारे में और इन्वेस्टिगेट करूंगा। अगर कोई कंफर्म्ड इन्फॉर्मेशन आता है तो ज़रूर आप लोगों को बताऊंगा।
वैसे मैंने अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए अपने जो जो भी मैंने आपको बताया वो मेरे पास उनका कॉल रिकॉर्डिंग है, ओके, उससे मैं ये वेरीफाई भी कर सकता हूँ कि जो मैंने सुना है वो सही है और जो उन्होंने बोला है वही मैंने सुना है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आप लोग अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.